नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे Acharya jagendra Mishra चैनल पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल के बारे में, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 10 सितंबर 2022 शनिवार के दिन है और भाद्रपद मास की स्नान दान आज पूर्णिमा तिथि और नक्षत्र है आज शतभिषा। अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर ग्यारह बज के छत्तीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के अड़तीस मिनट तक रहेगा। आज का सूर्य उदय सुबह है छः बजकर चार मिनट पे और चंद्रमा की स्थिति रहने वाली है कुंभ राशि पर। आज का जो अशुभ समय होगा तकरीबन होगा शाम छः बजकर एक मिनट से लेकर रात्रि सात बजकर उनचास मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करें तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल की और यह प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। मिथुन राशि के जातकों आज छह बड़े गुड न्यूज मिलेंगे, क्योंकि आज के दिन काफ़ी विशेष रहने वाला है। आज आपको अपने करियर में विशेष उपलब्धियां प्राप्त होंगी, कारोबार का भी विस्तार करते नजर आएंगे। आज से पितृपक्ष भी प्रारंभ होगा और आज भाद्रपद मास के स्नान दान पूर्णिमा है। आज जिनके यहाँ पितृपक्ष बैठाए गए हैं वो अपने पितरों के निमित्त श्राद्ध तर्पण करेंगे, दान दक्षिणा करेंगे, साथ ही ब्राह्मण को भोजन खिलाएं। मिथुन राशि के जातकों आज पूर्णिमा तिथि है तो आज आपको भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा भी जरूर करनी चाहिए, क्योंकि वही पितृदेव होते हैं जिससे आपको विशेष लाभ होगा। आज शुभ कर्म करने के लिए विशेष दिन कहा जा सकता है। आज आपको मिथुन राशि के जातकों नौकरी से लेकर बिजनेस व्यापार से लेकर और घरेलू जीवन तक आपको विशेष लाभ देखने को मिलेंगे, अच्छी गुड न्यूज़ की प्राप्ति होगी। आज आपको नौकरी में प्रमोशन के योग बनेंगे, बड़े अधिकारियों से संबंध काफ़ी बेहतर होंगे। आज आपके कार्यों में उपलब्धियां प्राप्त होंगी, लगातार आमदनी बढ़ेगी, कार्यों में आ रही परेशानियां और रुकावटें दूर होंगी, साथ ही धन संपत्ति का लाभ मिलेगा, एक्स्ट्रा धन लाभ हो सकता है। कार्यों में लगातार आ रही परेशानियां भी दूर होंगी। कुछ महत्वपूर्ण आज नई योजनाओं के शुभारंभ करेंगे और आज हालांकि कोई शुभ कार्य आज से नहीं होंगे, यानी कि जो मांगलिक कार्य हैं वो वर्जित रहेंगे, लेकिन फिर भी आप आपके करियर और बिजनेस व्यापार से संबंधित अगर कोई गुड न्यूज़ है तो वो ज़रूर प्राप्त होगी। जैसे आज आपके बड़े अधिकारी आज आपके कार्य क्षेत्र में आपकी सराहना कर सकते हैं, आपके काम में आपका यानी कि सहयोग कर सकते हैं। बड़े अधिकारियों को साथ में लेकर चलेंगे तो मिथुन राशि आपको आज आपको पहली बड़ी गुड न्यूज़ प्रमोशन को लेकर मिलेगा, पद प्रतिष्ठा मान सम्मान को लेकर मिलेगा। आज के दिन काफ़ी विशेष रहने वाला है। आज चूँकि शनिवार है इसलिए शनिदेव की भी पूजा आराधना जरूर करें और आज पूर्णिमा तिथि है तो आज शनिदेव के साथ साथ भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की भी पूजा करें। अपने पितृदेवों के निमित्त एक लोटा जल जरूर दें, जिससे आपके जीवन में अगर किसी प्रकार के कोई पितृदोष है मिथुन राशि के जातकों, अगर आपके काम बनते बनते रुक जाते हैं या फिर कार्य बिगड़ जाते हैं, नौकरी नहीं लग पा रही, किसी प्रकार कोई समस्या आ रही, तो निश्चित तौर पे मिथुन राशि के जातकों आज के दिन आपको आपको एक लोटा जल पितृदेवों को दें और काला तिल डाल के दें तो लाभ होगा। मिथुन राशि के जातकों, आज अपने कारोबार से संबंधित कई निर्णय और डिसीजन लेने पड़ सकते हैं, जिससे आपको विशेष लाभ होगा। कार्य क्षेत्र में आज आपको उपलब्धियां प्राप्त होंगी, लगातार आमदनी की प्राप्ति होगी, कुछ नए कार्य का शुभारंभ कर सकते हैं, धन संपत्ति का लाभ मिलेगा, कई कार्यों में आज आपको सफलताएं प्राप्त होंगी। निश्चित तौर पे आज आपको विशेष लाभ होगा। लगातार आमदनी के स्रोत बढ़ेंगे, कुछ महत्वपूर्ण निर्णय और डिसीजन ले सकते हैं और साथ ही धन की स्थिति तो अच्छी रहेगी, कारोबार में भी विशेष इन्वेस्ट कर सकते हैं या पहले से अगर आपने कर रखा है तो मिथुन राशि को दुगना धन लाभ हो सकता है। आज आपके धन की स्थिति बेहतरीन होगी, बैंक बैलेंस बढ़ेगा। पहली बड़ी गुड न्यूज नौकरी से और दूसरी बड़ी गुड न्यूज व्यापार में रुका हुआ फंसा हुआ धन को लेकर कोई महत्वपूर्ण डील को लेकर मिलेगी। पार्टनर में कोई कारोबार चल रहा है तो आज विशेष लाभ होगा। आज आपके पार्टनर के साथ रिश्ते काफ़ी मजबूत रहेंगे। तीसरी बड़ी गुड न्यूज प्राप्त होगी बैंक से लोन के रूप में। लोन मंजूर होने से मिथुन राशि को आज आपकी आर्थिक स्थिति और वित्तीय मामलों में काफ़ी सुधार देखने को मिलेगा। मिथुन राशि को आज अपने करियर पे और अपने बिजनेस व्यापार पे काफ़ी फोकस बनाए रखेंगे। आज आपका मन काफ़ी धर्म कर्म के कार्यों में लगेगा। घर में यानी कि कोई धार्मिक कार्य हो सकते हैं, जैसे कि आज जिनके घर में पितृपक्ष बैठे हैं उनके निमित्त आज भोजन तर्पण ब्राह्मणों को खिला सकते हैं। तो विशेष रूप से आज के दिन यानी कि कहा जाए तो ए, अपने पितरों के निमित्त और ब्राह्मणों को भोजन खिलाएंगे और साथ ही साथ कुछ बेहतरीन कार्य करेंगे। और आज अपने पिताजी के स्वास्थ्य के लिए भी कुछ आज पैसे वगैरह यानी कि आप मदद कर सकते हैं या फिर आपको मदद मिल भी सकती है। घर परिवार में अगर कोई पुराने विवाद थे या फिर किसी प्रकार का कोई तनाव थे तो मिथुन राशि के जातकों आज के दिन वो समाप्त होंगे। घर में सुख समृद्धि बढ़ेगी, घर में धन धन वैभव का आगमन होगा तेजी से। माता के स्वास्थ्य में लाभ होगा, पिताजी का सहयोग प्राप्त होगा, बड़े भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा। आज आप यानी कि सामाजिक सेवा में काफ़ी लोकप्रियता हासिल करेंगे, मान सम्मान प्राप्त करेंगे। राजनीति में भी कुछ महत्वपूर्ण कार्य कर सकते हैं। हालांकि आज ज़्यादा लंबी दूरी की यात्रा ना करें, लेकिन फिर भी आज आपकी यानी कि धर्म कर्म से संबंधित कोई कार्य हो ही सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपके यानी कि भाग्य भाव पे चंद्रमा गोचर कर रहे हैं। नवम भाव पे नवम भाव होता है धर्म कर्म का, और आज से वैसे भी यानी कि धर्म कर्म के यानी कि पितृपक्ष शुरू हो रहे हैं तो विशेष कार्य शुरू हो जाएंगे और लोगों की मदद कर सकते हैं। द्वार पर आए किसी भी को आज खाली हाथ न लौटाएं, आज जरूर कुछ न कुछ दें। आज के दिन मिथुन राशि को निश्चित तौर पे अपने परिवारजनों को और साथ ही अपने रिश्तेदारों के बीच में सहानुभूति दिखाएं और कुछ मदद की आस लगाए अगर बैठे हैं तो मदद भी करने के लिए तैयार रहें। साथ ही साथ आज आपको अपने जीवन साथी से भी काफ़ी मजबूत संबंध बनाए रखने की ज़रूरत है।
चौथी बड़ी गुड न्यूज़ आज आपको मिलेगी अपने जीवन साथी से संतान को लेकर। संतान की चाहत पूरी होगी, संतान की मनोकामना पूरी होगी। मिथुन राशि के जातकों, आज संतान की तरक्की और कामयाबी से आपका मन काफ़ी हर्षोल्लासित रहेगा, मन काफ़ी अति प्रसन्न रहेगा। कार्यक्षेत्र में आज आपके जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा और आज आपके यानी कि जो संतान अगर आपके बराबरी हैं, ये योग्य हैं और कार्यक्षेत्र में अगर सहयोग दे सकते हैं तो निश्चित तौर पे आज उनका सहयोग आपको प्राप्त होगा। और अगर पढ़ाई लिखाई पे ध्यान दे रहे हैं, पढ़ाई लिखाई पे हैं तो यहाँ पर भी अच्छे खासा यानी कि उन्हें लाभ मिलेगा, बड़े संस्था में दाखिला करवा सकते हैं। आज आपको जीवन साथी से संबंधों को लेकर आज पांचवी बड़ी गुड न्यूज़ प्राप्त होगी। अभी तक जो तनाव थे या फिर दूरियां थी वो दूरियां मिलेंगी। आज आपके प्रेम जीवन में भी छठवीं बड़ी गुड न्यूज़ प्राप्त होगी। लव लाइफ अच्छी रहेगी, लव पार्टनर कुछ गिफ्ट और उपहार देंगे, उनके साथ काफ़ी अच्छा वक्त बिताएंगे और ढेर सारी मीठी मीठी बातें होंगी। शिक्षा के क्षेत्र में भी सुधार होगा। मिथुन राशि के जातकों, आज के दिन शिक्षा में आज आपको बहुत ही अच्छे अंक प्राप्त होंगे। साथ ही साथ बड़े संस्था में दाखिला ले सकते हैं। किसी बड़े संस्था में आप यानी कि उच्च डिग्री प्राप्त हेतु यानी कि आप दाखिला लेने के लिए प्रयास कर सकते हैं, जो आपके लिए बड़ी गुड न्यूज़ प्राप्त होगी। और स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां हालांकि जो पहले थी अब धीरे धीरे सुधार होगा, लेकिन खान पीन की चीज़ों में ध्यान रखें। बाहर की चीज़ें तली हुई भुनी हुई बिल्कुल ना खाएं। यात्रा करते हैं तो अपनी कीमती चीज़ की देखरेख जरूर करें। आज आपके जीवन में सकारात्मक बदलाव देखने को मिलेगा। मिथुन राशि के जातकों, आज आपको कई उपलब्धियां प्राप्त होंगी। अच्छे कारोबार का विस्तार करेंगे, नए लाभ भी देखने को मिलेंगे, नई चीज़ें आपके पक्ष में होंगी, कुछ अच्छे कार्य में आज आपको सफलताएं प्राप्त होंगी। तो निश्चित तौर पे आज के दिन काफ़ी विशेष रहने वाला है। धन संपत्ति का भी लाभ मिलेगा। आज आपको कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से भी लाभ मिलेगा और आज धन की स्थिति हो या फिर कारोबार की स्थिति हो, विशेष लाभ होंगे। आज आपको अपने घर परिवार में सुख समृद्धि या फिर कुछ महत्वपूर्ण खरीदारी करने का अवसर मिलेगा। मिथुन राशि के जातकों, आज के दिन काफ़ी अच्छा रहेगा और आज आपका शुभ रंग रहेगा यहाँ पर नीला और भाग्य साथ निभा रहा आपका तकरीबन यानी कि 82%। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसे शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जय शनिदेव।